क्या पायल रोहतगी का तीखा तेवर पड़ेगा उन पर भारी? हाल ही में Karanvir बोहरा के साथ हुई लड़ाई। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं राहुल, स्वागत है आपका हमारे चैनल Bollywood Dome पर। एकता कपूर और कंगना रनावत का रियलिटी शो lockup इन दिनों सोशल मीडिया पर खूब चर्चाओं में आ रहा है। हाल ही में कंगना रनौत के साथ में प्रसारित हुए एपिसोड में देखा गया कि शो के जेल में आए हुए सभी कैदी किसी न किसी बात को लेकर पायल रोहतगी पर आरोप लगा रहे हैं। केवल कैदी ही नहीं, शो की होस्ट कंगना रनौत ने भी पायल रोहतगी के प्रति तीखा तेवर दिखाया है। यहाँ देख ऐसा लग रहा है कि सब एक तरफ और पायल अकेली उनका सामना कर रही है। एक ही हफ्ते में शो के कंटेस्टेंट ओटीटी के दर्शकों का ध्यान अपनी ओर खींचने में कामयाब हो गए हैं। वैसे तो इस शो के सभी कैदी एक से बढ़कर एक है, लेकिन पायल रोहतगी के फैंस को उनका बेबाक attitude पसंद आ रहा है। उनका कहना है कि पायल अपनी बात को अच्छे से सबके सामने रखती हैं और उन्हें पता है कि कब स्टैंड लेना है और कब नहीं। पायल ने अब तक के एपिसोड में जो कदम उठाया है वो बहुत ही सटीक है। हाल ही में उनकी और Karanvir बोहरा के बीच में नोकझोंक देखी गई। उस समय भी बिना अपना आपा खोए उन्होंने अपनी बात रखी है। अगर बात करें तो अन्य कैदी की जैसे सिद्धार्थ शर्मा, शिवम शर्मा, पूनम पांडे, बबीता फोगाट, सारा खान, साइशा शिंदे, चक्रपाणी, तहसीन पूनावाला सब एक से बढ़कर एक है, लेकिन अभी तक ऐसा कुछ नहीं दिखा है जिससे यहाँ पता लग सके कि उनका असली चेहरा कौन सा है। आज के एपिसोड में कंगना रनावत के इस lockup से किसी न किसी कैदी की रिहाई होने वाली है। यूं तो आज़ाद होकर सब लोग खुश न होने वाले हैं, पर यहाँ के कैदियों को बिल्कुल भी इस जेल से बाहर नहीं जाना है। बॉटम थ्री में शामिल हुए सेलिब्रिटीज में Swami Chakrapani Maharaj, social media influencer Anjali Arora और सिद्धार्थ शर्मा है। lockup जैसे शो में बने रहने के लिए इन तीनों कैदियों को काफ़ी कठिन चैलेंजेस का सामना करना पड़ेगा। महज एक हफ्ते में ओटीटी रियलिटी शो lockup ने फैंस को काफ़ी हंगामा देखने को मिला है। इस बात से अंदाजा लगाया जा सकता है कि आने वाले एपिसोड में भी दर्शकों को काफ़ी मसाला देखने को मिलने वाला है। अब इस शो में आगे बढ़ने के लिए कौन कंगना रनावत द्वारा दिए गए चैलेंजेस का सामना करेगा और कौन इस कसौटी में फेल हो जाएगा, यह देखना दिलचस्प होगा। तो दोस्तों, आपकी जो भी हो रहा है कमेंट सेक्शन आपके लिए खुला हुआ है और अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ जल्दी से सब्सक्राइब कर दीजिए और इसी तरह की खबरों के लिए बने रहिए हमारे चैनल के साथ।